Good morning student. Today we will discuss on isomerism and its classification. Isomerism क्या है और इसके किस तरीके से क्लासिफिकेशन है और बेसिकली जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है उसके ऊपर हमको इस चैप्टर में डिस्कस करना है। तो let's start isomerism and its classification. इससे पहले की जो वीडियो थी उसमें हम लोगों ने देखा था कि आइसोमेरिज्म, उन आइसोमेरिज्म उस फिनोमिना को कहते हैं जिसमें कोई भी कंपाउंड जो होता है उसका केमिकल फार्मूला या मॉलिक्यूलर जो फार्मूला होता है वो सेम होता है, बट उनका जो अरेंजमेंट होता है एटम का वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो ऐसे कंपाउंड को हम आइसोमर कहते हैं और इस फिनोमिना को हम आइसोमेरिज्म कहते हैं। अगर हम इनके क्लासिफिकेशन की बात करें तो हमने उसमें डिस्कस किया था कि स्ट्रक्चरल और स्टीरियो दो तरीके के होते हैं। स्टीरियो जो है वो दो भागों में बांटा गया है, ज्योमेट्रिक एंड ऑप्टिकल। ऑप्टिकल जिसमें थ्री डी डायमेंशन होता है, जो जैसे मिरर इमेज होती है एक दूसरे की, ऐसे कंपाउंड्स को हम कहते हैं। उसमें भी मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होता है, बट उनका स्पेशियल अरेंजमेंट जो होता है वो इस तरीके से होता है जैसे एक दूसरे के वो मिरर इमेज लगते हैं। ज्योमेट्रिक की बात करें तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर वो होता है जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है और उसके जो एटम होते हैं उसके सराउंडिंग में एडजस्ट होते हैं। यानी अरेंजमेंट जो होता है, जो आइसोमर होता है वो जो डबल बॉन्ड होता है उसके इर्द गिर्द जो स्पेशियल अरेंजमेंट होता है एटम का, उस आधार पर वो डिफरेंट होते हैं। मॉलिक्यूलर जो फार्मूला होता है वो उसमें भी सेम होता है। अब जो बेसिकली जो बी फॉर्म में ज़्यादातर जिसका पूछा जाता है, जिसमें ज़्यादातर जो मेन इंपॉर्टेंट जो एक तरह से कोर्स में है वो है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म। तो इस चैप्टर में, इस वीडियो में हम लोगों को स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म पे ही फोकस करना है। तो let's go to the classification. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि आइसोमेरिज्म जिसमें केमिकल या मॉलिक्यूलर जो फार्मूला है वो सेम होगा और केमिकल स्ट्रक्चर जो होगा वो अलग-अलग होगा। तो उसके आधार पर जो जिसको दो भागों में बांटा गया था स्ट्रक्चर और स्टीरियो में, तो उसमें जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है सबसे पहले हम उस पर देखेंगे कि स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म क्या है। तो the structural isomerism is commonly referred to as constitutional isomerism. The functional groups and the atoms in the molecule of these isomer are linked in different ways. Different structural isomers are assigned different IUPAC names since they may or may not contain the same functional groups. The different type of structural isomerism are discussed below.
कहने का मतलब है कि स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म हम ऐसे कंपाउंड्स को कहते हैं जिनके अंदर मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होता है, बट उसमें जो एटम का अरेंजमेंट होता है वो स्ट्रक्चरल वाइज डिफरेंट होता है। और इसी स्ट्रक्चर वाइज जो डिफरेंस होता है इसी के आधार पर उनका आईयूपीएसी नेम भी होता है वो चेंज होता है। अगर आप आईयूपीएसी नेम को थोड़ा सा जानते हैं तो आपको पता होगा कि उसमें जो जब नेमिंग की जाती है तो उसमें हमें जो भी उसमें सब्सटीट्यूशन होते हैं या जो भी उसमें फंक्शनल ग्रुप होता है उसकी पोजीशन को हमें बताना पड़ता है। तो स्ट्रक्चरल आइसोमरिज्म में हम ये देखेंगे कि अगर मॉलिक्यूलर वेट सेम भी है लेकिन अगर कंपाउंड अगर उसका अरेंजमेंट अलग-अलग है तो भी हमें उसके नेमिंग जो है वो अलग-अलग तरह से करनी पड़ेगी, यानी पोजीशन ऑफ सब्सटीट्यूशन जो होता है वो चेंज होता है। तो अगर हम शॉर्ट में समझने की कोशिश करें तो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म कैसी फिनोमिना है जिसमें एक ही कंपाउंड के आईयूपीएसी नेम जो होंगे वो डिफ़र हो जाते हैं, डिफरेंट हो जाते हैं। तो इसमें अगर हम बेसिकली देखने की कोशिश करें तो छः तरीके के क्लासिफिकेशन होते हैं। सबसे पहला है चेन आइसोमेरिज्म, फिर है पोजीशन आइसोमेरिज्म, फिर है फंक्शनल आइसोमेरिज्म, फिर है मेटामेरिज्म, फिर है टॉटोमेरिज्म एंड लास्ट वन है रिंग चेन आइसोमेरिज्म। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे चेन आइसोमेरिज्म। अगर हम चेन आइसोमेरिज्म की बात करें तो it is also known as skeletal isomerism. इसको हम स्केलेटल आइसोमेरिज्म के नाम से भी जानते हैं। The component of these isomers display differently branch structure. Commonly chain isomer differ in the branching of carbon. अगर हम इसमें समझने की कोशिश करें तो इन्हें स्केलेटल आइसोमेरिज्म के नाम से भी जानते हैं। और बेसिकली जो इसमें आइसोमर होते हैं वो अपने जो ब्रांच जो स्ट्रक्चर होता है वो ब्रांच होता है, मतलब उनकी जो एडिशन होता है उसमें जो उनके एक तरह से जो कंपाउंड्स हैं, जो एटम्स हैं, वो इस तरह से अरेंज्ड होते हैं कि हम उनमें ब्रांचिंग देख पाते हैं। इसका एग्जाम्पल अगर हम देखना चाहें तो देख सकते हैं सबसे पहले पेंटेन है जिसमें एक C H three, C H two, C H two, C H two, C H three, तो इसमें one two three four five, five carbon की चेन को हम पेंटेन बोल रहे हैं। अब इसी का एक दूसरा अरेंजमेंट आप देख सकते हैं, इसमें भी अगर हम इसका ही मॉलिक्यूलर वेट निकालेंगे, अगर इसमें भी कार्बन को ही गिने one two three four five तो पाँच कार्बन है, लेकिन इसका अरेंजमेंट जो है वो अलग है, तो इसको हम बोल सकते हैं टू मेथाइल ब्यूटेन। इसी तरह ठीक इसके नीचे हम तीसरा आइसोमर देख पा रहे हैं, इसमें भी पाँच कार्बन है, लेकिन इसे हम बोलेंगे नियोपेंटेन, या आईयूपीएसी नेम में जाएंगे तो टू टू डाईमिथाइल प्रोपेन। आप देख सकते हैं कि इसका जो आईयूपीएसी नेम है वो चेंज हो रहा है। हम लोगों ने स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म में सबसे पहले इस चीज़ को समझा था। तो ये था आपका चेन आइसोमेरिज्म। अब हम बात करेंगे position isomerism. The position of the function groups or substituent atoms are different in position isomers. Typically, this isomerism involves the attachment of the functional group to different carbon atoms in the carbon chain. अगर हम पोजीशन आइसोमेरिज्म की बात करें तो इसमें जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो डिफरेंट पोजीशन पे जुड़ सकता है या जुड़ता है। कहने का मतलब अभी हम लोगों ने कार्बन की चेन देखी थी पाँच चार तीन, वो कार्बन की चेन कितनी भी लंबी या छोटी हो, अगर उसके साथ कोई फंक्शनल ग्रुप है और उसका जो अरेंजमेंट है वो चेंज हो रहा है, तो ऐसे आइसोमर को हम पोजीशन आइसोमर और इस पूरी फिनोमिना को हम पोजीशन आइसोमेरिज्म बोलेंगे। अगर इस, इसका एग्जांपल देखना चाहें तो आप देख सकते हैं C S three, C S two, C S two और फिर सी एल। तो अगर इसका नाम देना चाहें तो वन क्लोरो प्रोपेन है, मगर दूसरे स्ट्रक्चर में सी एल जो है वो दूसरे कार्बन पे जुड़ा है। अब इसकी नेमिंग जो होगी वो टू क्लोरो प्रोपेन हो जाएगा। ये दोनों तरफ से आप नेमिंग इसको टू क्लोरो प्रोपेन ही करेंगे, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हैं कि इसमें जो चेंज हुआ है तो वो है पोजीशन, तो पोजीशन आइसोमेरिज्म इसे हम कहेंगे। Position of function group change हुआ है इसलिए इसे हम पोजीशन आइसोमेरिज्म कहेंगे। अब हम बात करेंगे फंक्शनल आइसोमेरिज्म। तो it is also known as functional group isomerism. At the same अगर हम बात करें तो it refers to the compound that have the same chemical formula but different functional group attach to them. An example of functional isomerism can be observe in the compound. आप यहाँ पे देखेंगे तो जैसे प्रोपेनल है तो आप पहला स्ट्रक्चर देख सकते हैं, इसमें तीन कार्बन है, प्रोपेनल है। दूसरे में आप देख सकते हैं प्रोपेनॉन है, एसीटोन है। तो इसमें ये बताया जा रहा है कि फंक्शनल ग्रुप जो होगा वो जब अटैच होगा तो जो कंपाउंड है उसका नेम जो होगा वो चेंज हो जाएगा, यानी फंक्शनल ग्रुप की वजह से आपका इसमें आइसोमर डिफरेंट डिफरेंट टाइप देखने को मिलेंगे। तो यानी फंक्शनल ग्रुप के प्रेजेंस की वजह से जब चेंजमेंट देखने को मिलता है केमिकल स्ट्रक्चर में, तो ऐसी आइसोमेरिज्म या ऐसी फिनोमिना को हम कहते हैं फंक्शनल आइसोमेरिज्म। इसके बाद जो चौथी कैटेगरी है वो है मेटामेरिज्म। अगर हम मेटामेरिज्म की बात करें तो this type of isomerism arises due to the presence of different alkyl chains on each side of the functional group. It is a rare type of isomerism and is generally limited to molecules that contain a divalent atom such as sulfur or oxygen surrounded by alkyl group. तो कहने का मतलब है कि मेटामेरिज्म हम उस फिनोमिना को कहते हैं जिसमें कि जो साइड, जो फंक्शनल ग्रुप होता है उसके साइड में जो एल्किल चेन्स होती हैं वो डिफरेंटली जुड़ी हुई हों। तो ये एक रेयर आइसोमेरिज्म है और जनरली उन कंपाउंड के साथ आता है जिसमें सल्फर और ऑक्सीजन यानी डाइवैलेंट एटम जुड़े होते हैं तो और वो एल्किल ग्रुप से सराउंडेड होते हैं। जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं C two H five O C two H five और दूसरा एग्जांपल है C H three O C three H seven. एक को हम एथॉक्सी एथेन बोल रहे हैं और एक को हम मेथॉक्सी प्रोपेन बोल रहे हैं, जबकि इनका जो कॉमन अगर हम मॉलिक्यूलर फार्मूला निकालें तो सी फोर एच टेन और ओ बनता है। तो इस तरीके की जो फिनोमिना है इसे हम मेटामेरिज्म के नाम से जानते हैं। इसके बाद आता है tautomerism. Tautomerism is a dynamic equilibrium between two compounds with same molecular formula. A tautomer of a compound referred to the isomer of the compound which only differs in the position of protons and electrons. Typically, the tautomers of a compound exist together in equilibrium and easily interchange. It occurs via an intramolecular proton transfer. The most common form of tautomerism is keto-enol tautomerism. A carbonyl compound containing at least one alpha hydrogen atom is converted to an enol by the transfer of an alpha hydrogen atom to the oxygen atom. For example, अगर आप देखना चाहें तो अगर हम इस टॉटोमेरिज्म की बात करें तो इसमें बेसिकली ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से ये फिनोमेना देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं इसका जो सबसे अच्छा एग्जांपल है वो कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म है। आप देख सकते हैं कीटो फॉर्म ऑफ एसीटोन और enol form of acetone. C H three C O C H three है और C H three C O H और सी एच टू है। तो ये डायनेमिक इक्विलिब्रियम है, कहने का मतलब है जब ये प्रोटॉन ट्रांसफ़र कर देंगे आपस में तो ये अपनी जो कंडीशन है या अपनी जो एक तरह से केमिकल स्ट्रक्चर है उसको ये चेंज करते हैं, यानी कीटो इनॉल में हो जाएगा, इनॉल कीटोन में हो जाएगा। डिपेंड करता है प्रोटॉन ट्रांसफ़र के ऊपर। तो इसे हम टॉटोमेरिज्म कहते हैं। And last one ring chain isomerism. अगर हम रिंग चेन आइसोमेरिज्म की बात करें तो compounds having the same molecular formula but possessing open chain and cyclic structure are called ring chain isomers and the phenomena is called ring chain isomerism. जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम देखना चाहें तो साइक्लोप्रोपेन और प्रोपीन आप देख सकते हैं। तो ऐसे कंपाउंड्स जिसमें कि मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होता है, लेकिन जो उनका अरेंजमेंट होता है वो साइक्लिक भी हो सकता है और नॉन साइक्लिक भी हो सकता है। तो अगर आप फार्मूला या उसके मॉलिक्यूलर वेट को देख पा रहे हैं तो उसको आप समझ पाएंगे कि इस तरीके के कंडीशंस में बस केवल इतना अंतर है कि जो कंपाउंड होता है वो स्ट्रेट चेन या ब्रांच चेन में ना होके एक रिंग के फॉर्म में आ जाता है। इस तरीके की कंडीशंस को हम रिंग चेन आइसोमेरिज्म कहते हैं। तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म को हमने देखा है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में। तो thank you.